हेलो एंड वेलकम दोस्तों। ipl में रोज कोई ना कोई खिलाड़ी रन बनाता है और आप डिफरेंट डिफरेंट खिलाड़ियों को डिफरेंट दिन पर रन बनाते हुए देखते हैं। रन तो डेली बनते हैं, लेकिन कुछ खिलाड़ी खास रन बनाते हैं। आपने Prabhsimran Singh को देखा जो उन्होंने कल के दिन पारी खेली है, उसमें बहुत सारी खास बातें थी, उनके बारे में बात करने वाले हैं हम आज इसके इस वीडियो में, क्योंकि उस पारी में जो हॉलमार्क मुझे लगा और उनकी बैटिंग में जो सबसे अलग और स्पेशल चीज जो मुझे नजर आई वो था कि जितना जल्दी वो गेंद को पिक कर ले रहे हैं, ये सबसे बेसिक चीज है। क्योंकि दो तीन चीजें हैं, आप उसका अंदाजा इससे लगा सकते हैं कि एक तो बहुत अच्छी पोजीशन में बहुत जल्दी आ रहे हैं, दूसरा बॉल को in front of the square hit कर रहे हैं। उन सब के पीछे वजह यही है कि वो बॉल को बहुत जल्दी पिक कर लें। और जब बॉल को पिक करने की बात होती है कि आप कब बॉल को पिक कर लें, तो ऑलमोस्ट जब बॉल पहला टिप्पा लेने वाली होती है तो वहां से अगर आप बॉल को पिक कर ले रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि आप बॉल को जल्दी पिक कर रहे हैं। जनरली जो कोचिंग मैनुअल में सिखाया जाता है, इसमें ड्रिल्स भी होती हैं कि बहुत बार ड्रिल्स ऐसे होती है कि आपको सिर्फ बॉल वॉच करनी है, बॉल की लेंथ जज करनी है, और ये क्या कोचिंग मैनुअल में सिखाई जाने वाली चीजें हैं। लेकिन होता क्या है ना कि कुछ चीजें ना गिफ्टेड होती हैं, इसमें बहुत कुछ डिपेंड करता है आपकी आई साइट पर और आप कितना जल्दी पिक कर रहे हैं, क्योंकि एक, एक प्रोसेस होता है इसके बीच में कि आपकी आंखें जो देखती हैं माइंड को कितनी जल्दी पास ऑन करती हैं और फिर बॉडी उस पर कैसे रिएक्ट करती है। सो इट्स अ प्रोसेस, और इसमें ना कुछ गॉड गिफ्टेड चीजें होती हैं और ये हर किसी के पास वो एबिलिटी नहीं होती है कि वो गेंद को गेंदबाज के हाथ से छूटते ही जज कर ले या पिच होने से पहले जज कर ले। तो हर खिलाड़ी की ना एक अलग-अलग एबिलिटी होती है गेंद को पिक करने की। तो इनमें अगर उस मामले में देखें तो मुझे ये बहुत स्पेशल नजर आए, क्योंकि ये गेंद को बहुत जल्दी पिक कर रहे हैं, बहुत अच्छी पोजीशन में आ रहे हैं उस वजह से, और इसीलिए आपने देखा कि कभी लेट होते हुए नहीं देखा इनको, चाहे पुल शॉट मार रहे हो चाहे ये कट मार रहे हो, और ज्यादातर जो है वो इन फ्रंट ऑफ स्क्वायर मार रहे हैं। इन फ्रंट ऑफ स्क्वायर मारने का मतलब यह है कि आप जल्दी पिक कर रहे हैं और जल्दी पोजीशन में आ रहे हैं। कंपैरेटिवली अगर जैसे बात करें, जब रोहित शर्मा नए नए आए थे और उनके बारे में भी बात यही होती थी, क्योंकि उनके पास जो एक फ्रैक्शन ऑफ सेकंड एक्स्ट्रा की बात होती थी ना, वो फ्रैक्शन ऑफ सेकंड एक्स्ट्रा यही था कि वो बॉल को जल्दी पिक करते हैं, इसलिए जल्दी पोजीशन में आते हैं और आपको लगता है कि सब कुछ स्लो मोशन में चल रहा है। तो इनके साथ भी वो चीज है कि बॉल को जल्दी पिक करते हैं। अगर शुभमन गिल से कंपैरिजन करें ना तो शुभमन भी जैसे बॉल को जल्दी पिक करते हैं, बट इनमें और शुभमन में एक अंतर है कि Shubman is well equipped in terms of technique अगर बात करें तो इसलिए शायद शुभमन गिल ज्यादा बेटर खिलाड़ी आपको ओवरऑल लगते हैं। लेकिन इनमें भी ये स्पेशल चीज है रन बनाने के मामले में, बॉल को जल्दी पिक करने के बारे में। और जिस तरह से आपने इनको देखा ना कि निकल के आगे टीम सऊदी के खिलाफ भी इन्होंने शॉट्स मारे, आपने कल के मैच में भी देखा किस तरह से इन्होंने निकल कर और पिकअप करके शॉट्स लगाए हैं, तो वो ये चीज दिखाता है कि एक तो बॉल बहुत जल्दी पिक कर रहे हैं और दूसरा जो एडजस्टमेंट भी है। जैसे एक शॉट पर हुआ ये था कि ये आगे निकले बट बॉलर ने लेंथ खींच ली इनको आगे जाते हुए देख करके, तो उसके बाद जो एडजस्टमेंट हुआ तो वो भी बहुत अच्छा हुआ और बॉल को बहुत कंट्रोल करके खेला। सो ये कुछ चीजें हैं जिनमें आप कह सकते हैं कि जैसे मैंने बार-बार अभी कई बार इसको रिपीटेटिव होके कहा कि बॉल की लेंथ को बहुत जल्दी पिक करते हैं और दूसरा जो एडजस्टमेंट है शॉट का वो भी बहुत बेहतर करते हैं। अब इनके साथ देखने वाली चीज क्या होगी कि जैसे चेंज ऑफ पेस किया जेसन होल्डर ने, तो वो क्या लेंथ के साथ साथ ये बॉल की जो पेस बैरी हो रही है उसको भी बेहतर ढंग से पिक कर सकते हैं। और उसके अलावा अभी क्या है कि डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस में अगेंस्ट मूविंग बॉल और डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस में टेस्ट होंगे, तो अभी बहुत कुछ इनके लिए इम्तिहान बाकी है। बट जो लक्षण होते हैं ना एक खिलाड़ी के स्पेशल होने के, वो मैं कह सकता हूं, क्योंकि ये ना बड़ी खास बात है। नॉर्मल आप जो टी ट्वेंटी क्रिकेट खेलते हैं ज्यादातर फ्लैट डेक्स होते हैं, थोड़ा बहुत अर्ली ऑन गेंद हिलती है तो उतना इक्विप्ड है कि वो उस चीज को एडजस्ट कर लेंगे और उस चीज को संभाल लेंगे, क्योंकि आप बॉल की लेंथ को जब जल्दी पिक करने लग जाते हैं तो ये इससे बेहतर कुछ नहीं होता। और ये ये बिल्कुल एक गिफ्टेड चीज है अगर आप बात करें, जो आप खास खिलाड़ियों के बारे में बात करते हैं, जो मुझे पर्सनली इनके अंदर नजर आई है। अब देखना यह है कि यहां से इनकी परफॉर्मेंस इस सीजन कैसी आती है, क्योंकि बाकी डोमेस्टिक का सीजन इनके लिए बहुत शानदार गया है, चाहे सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी हो, रणजी ट्रॉफी में 200 इन्होंने पहले ही मैच में लगाया था, तो खास परफॉर्मेंस पूरे सीजन रही है। और मुझे याद है जब मैंने इनको पहली बार देखा था, ये पंजाब के लिए पहला मैच खेले थे, काफी पुरानी बात हो गई अब तो, तो तीन चौके लगा के गए थे। वो तीन चौके में भी मुझे लगा था कि कुछ झलक तो थी, बट शायद उतना बेहतर और क्लोजली देखने का मौका नहीं मिल पाया। पहली बार मुझे देख के लगा कि इनके पास जो जो स्पेशल एबिलिटी हम गेंद को जल्दी पिक करने की बात करते हैं, जो एक नेचुरल एबिलिटी है जिसको मैं गिफ्टेड एबिलिटी कहूंगा, तो वो इनमें एक खास एबिलिटी है। अब ये उसका कितना इस्तेमाल करके और कितने रन्स आगे और स्कोर कर पाएंगे, क्योंकि क्रिकेट सिर्फ इस एक पर्टिकुलर चीज पर डिपेंड नहीं करती, बट ये एस्पेक्ट जो है वो खास बनने के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, आगे भी दोस्तों इन पर नजर बनी रहेगी और आगे भी इनका एनालिसिस करते रहेंगे कि कैसे कैसे इनके लिए आगे चीजें जा रही हैं। फिलहाल ये इनकी बल्लेबाजी का एनालिसिस और मेरा जो पर्सनल ऑब्जर्वेशन था वो आपको पसंद आया है, ये वीडियो पसंद आया है बेसिकली, तो आप लाइक जरूर करें। और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much for joining in this video. See you in next video with other analysis.